जहां पर अमिसा पटेल जी बालकनी में खड़ी हैं आप लोग ग्रील को मैच करा सकते हैं यही अमिसा पटेल जी का नया वाला घर इनके घर के अंदर का भी वेडियो में आपको दिखाऊंगा हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल प्रिंस के ब्लॉग दोस्तो अभी हम पहुच चुके हैं मुंबई के जुहू के गुलमोहर रोड पर और आज किस वेडियो में हम आप सभी लोग को दिखाने वाले हैं गदर और गदर टू की मसहूर अभिनेत्री जो पर अक्सर वह आके वीडियो गएरा सेयर करती रहती हैं वो सारी चीजे मैं आपको मैच कराके दिखाऊंगा बहुत साई लोग कहते हैं कि कैसे पता होता है कि यह इनका घर है तो भाई मैं इस वीडियो में आपको प्रूख दिखाऊंगा जो आपको मैंने पुराना वाला दिखाया था ना वो उस घर को अब छोड़ चुकी है और अपने नय वाले घर में सिफ्ट हो गई है और नया वाला घर भाई साफ काफी आलिसान है जितना खुबसूरत बाहर से है ना उससे कई गुना खुबसूरत अंदर से है तो आखिर हमारी अमिसा पटेल जी जिन्हों आपको अमिसा पटेल जी के घर का वीडियो तो दिखाऊंगा लेकिन उनके फैमली में उनके नेटवर्स के बारे में उनके कार कलेक्शन के बारे में पूरी जानकारी भी दूँगा तो आप लोग इस वीडियो में पूरा लाष्ट तक जरूर बने रही है ठीक है अगर बहुत ही उची उची बेडिन्न है यह है मुंबई का जुहुग तो चलिए हमें सीधा जाना है और आगे से मुड़ना है तो चलिए शूट करके आपको दिखाते हैं तो फाइनली दोस्तो आज हम आई गएं अम इसा पटेल जी के नयवाले घर के ठीक सामने यह आलिसान सी बिल्डिंग जो आपको देख रहे हैं न वाई यह है इनके घर का में गेट अभी मैं आपको इनके घर का नाम भी बताऊंगा बढ़िया से नेम प्लेट उगएरा सब हर याली है काफी ज़्यादा पेड़ पौधे हैं और अमिसा पटेल जी की यालिसान सी बिल्डिंग और ओपर के साइड में जो लोहे की ग्रीले लगी हुई दिखाई दे रही हैं वही पर वो अक्सर आके वीडियो फोटो लेती हैं टेरीस पे सेड़िया दिखाई दे रही होंगी और हर एक बालकनी में आपको फूल पौधे और बड़ी बड़े ग्रीरदी वगेरा लगे हुए दिखाई दे रहे होंगे जहां पर अमिसा पटेल आज के समय में रह रही हैं मुंबई के जुहू इलाके में तो देखिए ये हैं इनके घर का दूसरा गेट अभी हम नजदीक भी ले चलेंगे और आपको नजदीक से इनके घर का पूरा दीदार करवाएंगे भाई आपको इनके घर के अंदर का वीडियो भी दिखाएंगे कि अमेजसा पटेल जी इस घर के कौन से फ्लोर पे रहती हैं उनकी ये पूरी बिल्डिंग है या सिरुफ फ्लैट है सब कुछ बताएंगे ठेक है तो सबसे पहले आप लोग देखिए ओपर देखो कितनी जादा हर्याली है कितने पेड़ पोधे लगाए गया है और ये बिल्डिंग भाई साब बाहर से काफी जादा खोबसूरत है हर एक खिड़कियों में बड़े बड़े काच के सीसे बना दिया गया है तो इसी बिल्डिंग में हमें आ रही जो अमिशा पटेल जी है आज के समय में रह रही है अमिशा पटेल मुंबई के पौस एरिया में रहती है जो किसी फाइफ इस्टार होटल से कम नहीं है उन ढखो खिड़की से वी दिखाई दे रही है अंदर कभी नजारा यहां से दिख रहा है यार कितना खोस्तूरत है यह बिल्डिंग मैं इनके पहले वाले गेट के जश्ट सामने आके खड़ा हूँ यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सूभम इनके घर का नाम और उसके आगे क्या लिखा है अभी मैं दूसरे गेट पर जूम करके दिखाऊंगा तो सबसे फर्ष्ट फ्लोर का यहाँ पर बालकनी देखिए से बड़ी सी तस्वीर भी लगाई हुई है अमिसा पटेल के लीविंग एरिया में आपको वूडन फ्लोरिंग का काम भी दिखाई देगा साथ ही सोफे के पीछे वाली दिवार पर एक्टरेश ने बड़े से मीरर भी लगवाए हुए हैं सबसे पहले आप लोग यह वीडियो दोपर हो आपको यहां की तमाम वीडियो इनकी मिल जाएगी यह है इनके बालकनी का नजारा जहां पर इनों ने छोटा सा सोफा और टेबल रखा हुआ है अफसर यहां पर यह बैटती है यह देखोईये है इनकी बालकनी और ज़च्ट बालकनी के पास इनका बेडरूम का एरिया है जहां पर ये अपना सोती है बुक रीडिंग करती रहती हैं दोस्तों ये अमिसा पटेल जी के घर का दूसरा गेट जहां पर लिखा है सुभम वीवाई 3 आप लोग देख सकते हैं और इनकी जो बाउंटरी की दिवाले है वो भी काफी बेहतरिन तरीके से उसकी बैटती है ये इनका फेवरेट कोना है जहां पर हुआइट काउच लगा हुआ है अमिसा पटेल के घर में उपर जाने के लिए अंदर से ही सेडिया बनाई गई है इन पर भी ऊदन वर्क किया गया है एक्ट्रेश ने यहां की दिवार पर भी अपनी तस्वीरे लगाई है और कुछ पेंटिंग भी लगाई हुई है ये वाली वीडियो भी न अमिसा पटेल जी के घर के अंदर का ही है जहां पर पीछे दिवालों पर काफी ज़्यादा पेंटिंग लगाई हुई है और यहां पर लेंब भी आपको जलते हुए नजर आ रहे होंगे अमिसा पटेल अधर के अंदर ही एक डांस एरिया बना रखा है जहां पर यह अपसर डांस की प्रैक्टिस करती रहती हैं और यही आलिसान सा नोमंजिल का बिल्डिंग है और इसी में अमिसा पटेल आज के टाइम में भी रह रही है दोस्तों आपको थोड़ा सा मिसा पटेल जीके इस बि मिल रहा है और यहां पर दे conservatives एआर एक हैं है खिड्की व्थियों yen 미ंग्त के परदे तेंगे हुए हैं और इस सबसे बहतरीन चीजास देखने वी काफी बेहतरिन ये बिल्डिंग देखने को मिल रहा है उतना ही खुबसूरत ये बिल्डिंग अंदर से भी है इनका ये घर मुंबई के जुहू में जहां पर जितेंद्र कपूर जी का बंगलो है न उसी के पास में इस्थित है आप लोग देख सकते हैं यही है अमिसा पटेल जी मैं दिखा रहा हूँ न आपको इसी पर रहती है अमारी अमिसा पटेल जी आप सभी को पता होगा कि इनका जन्म कहा हुआ था अमिसा पटेल जी का जन्म न नौ जून उनिस से चुछिएतर को मुंबई में हुआ था इनकी माता का नाम है आसा पटेल और इनके पिता का होना प्यार है से डेब्यू किया था जो ब्लागवस्टर फिल्म थे इसके बाद फिल्म गदर एक रेम कता की और वो भी ब्लागवस्टर साबित हुई इसके बाद अमिसा ने रेश्टू भूल भूलया हमराज ये है जलवा क्रांती और जमीर जैसी सफल फिल्मों में काम कि क्या है और अभी हाली में उनकी मूवी गदर टू भी आई थी जो काफी ब्लागवस्टर साबित हुई है अगर अमिसा पटेल जी के टोटल नेट वर्थ के बारे में बात करें ना तो इनका टोटल नेट वर्थ लगवग 25 करोड रुपय है और इनके पास BMW और Mercedes जैसी खुबसूरत लग रहा है क्योंकि ऊपर काफी ज़्यादा फूल पौधे लगाए गए हैं और बालकनी की खुबसूरती उससे भाई साब और काफी ज़्यादा बढ़ जाती है यह है टेरिस का नजारा और अमिसा पटेल का घर मैं आपको अमिसा पटेल जी के घर का वीडिय हर एक एंगल से दिखा रहा हूं स्लो मोसन हो या फास हो भाई साब मैं दोनों गेट के साइड गया दूर से भी दिखाया और यह बिल्डिंग कितनी खुबसूरत दूर से लगती है किस तरह से पास से लगती है पूरा नजारा मैं आपको बहतरीन तरीके से दिखा रहा हूं तो अभी मैं इनके गेट के जश्ट सामने आ चुका हूँ और देख सकते हैं अभी पहला ओला गेट उधर है और इसके बाजू में ही बहुत ही बड़े बड़े पेड़ पौधे भी हैं जहां से अक्सर जब वो रील वगेरा बनाती है न तो पेड़ पौधे अधिक दिखाई अभी देते हैं अमिसा पटेल जी के घर का एड्रेस है सूभम वित्री गुल्मोहर रोड क्रॉस रोड नंबर थ्री और यही है बिल्डिंग जहां पर वो रहती है तो दोस्तों फाइनली इस वीडियो में मैंने आपको अमिसा पटेल जी के घर का पूरा नजारा दिखा दि जेगा और बगल में पेल आइकन को भी प्रेस कर लीजेगा चली दोस्तों मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में नए ब्लॉक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जैहिन जै भारत